student as you know last time we discussed point second so now we will discuss about point third that is a tiger in the zoo by lezel norris जैसा कि आपने summary में देखा summary में आपने देखा कि summary में हमें दो types के tigers की tiger को compare किया गया एक tiger जो cage के अंदर है यानि चिडिया घर में है और second tiger जो जंगल में freely घूम रहा है दोनों के attitude में क्या difference है यह बताना है हमने इस point में so first question is describe the case where the tiger has been imprisoned कि उस cage के बारे में describe करना उस cage के बारे में पिंजरे के बारे में बताना है जहां उस tiger को imprison करके रखा गया है यानि कैती बना के रखा गया है the answer is it is a case in a zoo जो यह पिंजरा है वो एक zoo में है यानि एक चिडिया घर में है bars और इस cage में क्या है iron bars लगी हुई यानि कि लोहे की सलाखें लगी हुई है the tiger has been put behind the bars और tiger को उन bars के पिछे रखा गया है उन लोहे की सलाखों के पिछे रखा गया है it is very small cage और यह जो cage है वो बहुत ही छोटा है the tiger can hardly move a few step in it और tiger जो है वो बहुत मुश्किल से एक या दो कदम उस cage के अंदर ले पाता है यानि कि एक दो कदम मुश्किल से चल पाता है इतना छोटा है वो now next question is how does the tiger look in cage जो tiger cage के अंदर बंध है वो देखने में कैसा लगता है answer is the tiger has sharp clear strip on his body जैसा कि आप सभी को पता है tiger की body पे yellow black color की strips होती है तो यही इनोंने बताये गए जो tiger है उसकी जो strips है उसके body पे जो strips है जो धारियां बनी हुई है वो बहुत ही clear और deep है यानि कि दूर से दिखाई देती है he looks majestic as he moves slowly and quietly in his cage जब वो अपने cage के अंदर बहुत ही धीरे धीरे और बहुत ही शांत तरीके से चलता है तो वो देखने में बहुत ही majestic लगता है यानि बहुत ही ज़्यादा attractive लगता है he has soft velvety pads और उसके जो pads है यानि कि उसके जो पंजे है यहाँ pads का मीनिंग है पंजे जो उसके पंजे है वो बहुत ही soft और velvet है यानि मकमली type के है he makes no noise as he moves जब वो अपने पंजे के अंदर move करता है चलता फिरता है तो वो बिल्कुल भी noise create नहीं करता he has brilliant shining eyes और उसकी जो eyes है वो बहुत ही brilliant है यानि कि शांदार है और बहुत ही shiny है यानि चमकदार है now next question is what should the tiger be doing if he were in the jungle यहाँ पे first two questions में हमें कौन से tiger के बारे में बात की गई है जो tiger zoo के अंदर cat है यानि कि जिसे बंदी बना के रखा गई यहां third question में उस tiger के बारे में बात की गई है जो jungle में रहता है यहाँ पे कहा है what should the tiger be doing if he were in jungle कि वो tiger जो जो case में था अगर यही tiger जंगल में होता तो वो क्या करता कैसे रहता उसका attitude कैसा होता answer is the tiger would be lurking in the shadow of tree जो tiger अगर जंगल में रहता तो वो क्या करता वो एक shadow छायादार पेड़ के नीचे अराम से बैढ जाता है यहाँ लरकिन का meaning better है कि चुप चाप बैठे रहना चिप के बैठना और किसी शिकार की वेट करना ठीक है वो चायादार पेड़ के नीचे बैढ जाता और चिप के बैठता और अपने शिकार की वेट करता और उसके आसपास जो हरी भरी घास है उस घास पे वो धीरे धीरे slide करता यानि कि अगर इनके कोई चोटा पशु पक्शी आता है तो उसको पता ना लगे कि यहाँ कोई अनिमल चिप के बैठा है he would be sitting by some water holes और वो कहां बैठा होगा वो शायद किसी पानी के किसी water body के पास like जंगल में हमें तालाब जरने वगरा मिलते हैं तो शायद वो उन water bodies के पास बैठा होगा and waiting for some pulp deer to pass that way और किस चीज की wait कर रहा होगा कि शायद कोई fatty deer यानि कि मोटा ताजा हीरन आए और उसके पास से गुजरे और जिससे वो अपना शिकार करे और अपनी भूख मिटा सके